चुनाव आयोग की ओर से लोकसभा चुनाव 2024 की घोषणा कर दी गई है। मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ने बताया, इस बार चुनाव सात चरणों में कराए जाएँगे। 543 सीटों के लिए 19 अप्रैल 1926 अप्रैल, 7 मई, 13 मई 1920 मई, 25 मई और 1 जून को होगा मतदान। 4 जून को होगी मतगणना। मुख्य निर्वाचन आयुक्त राजीव कुमार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की शुरुआत में कहा, हमारी टीम अब पूरी हो चुकी है। हम भारतीय लोकतंत्र के सबसे बड़े उत्सव के लिए पूरी तरह तैयार हैं। चुनाव आयुक्त ने बताया, सत्रहवीं लोकसभा का कार्यकाल 16 जून 2024 को समाप्त होने वाला है, जबकि आंध्र प्रदेश, ओडिशा, अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम की विधानसभाओं का कार्यकाल भी जून 2024 में समाप्त होने वाला है। मुख्य निर्वाचन आयुक्त राजीव कुमार ने बताया कि 18वीं लोकसभा के गठन के लिए चुनाव कार्यक्रम घोषित होने के साथ ही देश में आचार संहिता तत्काल प्रभाव से लागू हो गई है। इसके साथ ही सरकार ऐसा कोई नीतिगत फैसला नहीं कर सकेगी जो मतदाताओं के फैसले को प्रभावित कर सके। कुमार ने बताया कि लोकसभा चुनाव 2024 में कुल सत्तानवे करोड़ पंजीकृत मतदाता हैं। इनमें से उनचास दशमलव सात करोड़ पुरुष, सैंतालीस दशमलव एक करोड़ महिलाएँ और अड़तालीस हजार ट्रांसजेंडर शामिल हैं। साल 2019 के चुनाव में मतदाताओं की कुल संख्या 90 करोड़ थी। पहले चरण में 19 अप्रैल को मतदान होगा। इसमें 21 राज्यों की 102 सीटों पर वोटिंग होगी। दूसरे चरण में 26 अप्रैल को वोटिंग होगी। इसमें 13 राज्यों की नवासी सीटों पर वोटिंग होगी। तीसरे चरण में 7 मई को वोटिंग होगी। 12 राज्यों की चौरानवे सीटों पर वोटिंग होगी। चौथे चरण में 13 मई को वोटिंग होगी। 10 राज्यों की छियानवे सीटों पर वोटिंग होगी। पांचवें चरण में 20 मई को वोटिंग होगी। आठ राज्यों की उनचास सीटों पर वोटिंग होगी। छठे चरण में 25 मई को वोटिंग होगी। सात राज्यों की सत्तावन सीटों पर वोटिंग होगी। सातवें चरण में 1 जून को वोटिंग होगी। आठ राज्यों की सत्तावन सीटों पर वोटिंग होगी। नतीजे 4 जून को आएँगे। सीईसी राजीव कुमार ने कहा कि आम चुनाव सात चरणों में होगा। पहले चरण की वोटिंग 19 अप्रैल को होगी। दूसरे चरण की वोटिंग 26 अप्रैल को होगी, जबकि तीसरे चरण की वोटिंग 7 मई, चौथे चरण की वोटिंग 13 मई को, पांचवें चरण की वोटिंग 20 मई को, छठे चरण का मतदान 25 मई को और सातवें चरण की वोटिंग 1 जून को होगी, जबकि मतगणना 4 जून को होगी।
मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ने कहा कि महिला वोटर की संख्या 12 सीटों पर पुरुषों से ज्यादा है। पर्यावरण सहयोगी चुनाव होगा। चुनाव के बाद मतदान केंद्र पर कचरा नहीं होगा। कार्बन फुटप्रिंट सबसे कम होगा। केवाईसी, वोटर हेल्पलाइन और सी विजिल ऐप सब वोटर कार्ड से बूथ उम्मीदवारों की जानकारी मिलेगी। कॉन्ट्रैक्ट स्टाफ या वॉलंटियर चुनाव ड्यूटी में नहीं लगाए जाएंगे। इन राज्यों में 3,400 करोड़ से ज्यादा मूल्य के सामान और नकदी की जब्ती हुई है। इसमें शराब, नकदी, नशा और फ्री भी शामिल हैं। साथ ही कहा कि हम हवाई अड्डा, सड़क मार्ग, जल मार्ग पर विशेष निगरानी रखेंगे। खासकर हवाई अड्डों पर चार्टर उड़ानों पर सख्त निगाह रहेगी। सीईसी ने यह भी कहा कि चुनाव कराने को लेकर ईसीआई के सामने चार चुनौतियां हैं। बाहुबल का इस्तेमाल, धनबल, झूठी खबर और एमसीसी का उल्लंघन। उन्होंने कहा कि हम हिंसा मुक्त चुनाव करवाना चाहते हैं, लिहाजा इलेक्शन के दौरान कोई भी खून खराबा बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। हिंसा बर्दाश्त नहीं की जाएगी। आपराधिक पृष्ठभूमि वाले उम्मीदवारों को समाचार पत्रों और अन्य मीडिया आउटलेट्स में तीन बार जानकारी प्रकाशित करनी होगी। राजनीतिक दल को यह बताना होगा कि उन्होंने आपराधिक पृष्ठभूमि वाले उम्मीदवार को टिकट क्यों दिया।